Good morning, welcome back to the English tree classes. आज इंग्लिश ट्री क्लासेस में हम लोग एक नए एडिटोरियल को एक्सप्लेन करेंगे और एडिटोरियल का जो टाइटल है वो है लेटर एंड स्पिरिट। तो ये 29/6/2020 का एडिटोरियल है। आज मंडे है और <clears throat> सुबह के दस बज के दस मिनट हो रहे हैं। तो इस एडिटोरियल को एक्सप्लेन करने से पहले मैं थोड़ा सा आप लोग को एक चीज़ बता दूं कि मैंने ये वॉच किया है कि बहुत सारे बच्चे जो हैं एडिटोरियल को कभी मन किया तो पढ़े, नहीं तो नहीं पढ़े, इस तरीके से डिसकंटिन्यू या डिसकंटिन्यूड वे में पढ़ते हैं उसको। तो इसका फ़ायदा आपको बहुत ज़्यादा नहीं होगा, क्योंकि लाइफ में कंटिन्यूटी और रेगुलरिटी मेंटेन करना बहुत ज़रूरी है। And if we are not able to maintain our action in a regular way or do our actions in a regular way, then we are not going to get any success. कोई भी सफलता हमें तभी मिलती है जब हम रेगुलरिटी मेंटेन करते हैं। आपने दौड़ में वो रैबिट यानी खरगोश और कछुए की दौड़ आपने सुनी होगी वो कहानी, जिसमें खरगोश बहुत तेज़ दौड़ता था, उसके बावजूद भी वो कछुआ से हार गया और इसका एकमात्र कारण था कि कंटिन्यूटी और रेगुलरिटी। दूसरा एग्जाम्पल मैं आपको बता सकता हूँ, क्योंकि देखिए रेगुलर अगर आप कुछ करते हैं तो आपने थोड़ा थोड़ा ही पढ़ा, रेगुलर पढ़ा, तो साल भर छः महीने के बाद में उस सब्जेक्ट में आपको एक अच्छी खासी नॉलेज हो जाती है। और उसके बाद जैसे ही आप उसका सेट प्रैक्टिस करते हैं या कोई और एग्जामिनेशन में जाते हैं तो आपको उसमें एक कटिंग एज या एक अपर हैंड मिलता है, एक अच्छी पोजीशन आपको मिलती है, क्योंकि आपने छः महीने साल भर उसका कंटिन्यू अध्ययन किया हुआ है। और अगर आप कभी बहुत ज़्यादा पढ़ ले और उसके बाद दस दिन ना पढ़े तो इसका फ़ायदा नहीं होता है। छोटी सी बात है कि पोस्ट ऑफिस में आरडी ही बहुत लोग खोलते हैं, जिसको रेकरिंग डिपॉजिट के नाम से जानते हैं। महीने का दो हज़ार रुपये रेकरिंग डिपॉजिट अगर आप पाँच साल तक कराते हैं तो आपको पाँच साल के समाप्ति के बाद लगभग लगभग डेढ़ लाख रुपए मिल जाते हैं। तो ये आपने हर महीने दो दो हज़ार रुपये जमा कराया तो पाँच साल बाद आपको इकट्ठा डेढ़ लाख रुपये मिला, तो उस पैसे की कुछ वैल्यू होती है। और अगर आपने सोचा होता दो हज़ार रुपये हज़ार रुपये जमा कराने से क्या होगा, तो वो डेढ़ लाख रुपये आपके इकट्ठा नहीं होते। तो कंटिन्यूअस जो स्टडी है वो भी एक रेकरिंग डिपॉजिट की तरह है, आरडी की तरह है, जो आपके पर्सनालिटी में, आपके दिमाग में वो चीज़ें जमा रहती है और साल डेढ़ साल के बाद उसके वो आपके आने वाले एग्जामिनेशन में बहुत हेल्प करती है। इसलिए मैं चाहूँगा आप लोगों से कि आप लोग कंटिन्यूअस स्टडी करें और लॉकडाउन है तो कम से कम इंग्लिश को अपनी सुधार ले ताकि इंग्लिश आपकी एक समस्या बन करके ना रहे। चलिए तो शुरू करते हैं हम लोग। लेटर एंड स्पिरिट <clears throat> का मतलब होता है अक्षरशः, यानी कि जो जो कहा गया है वो सही सही कैसा है या सही सही उसका क्या रूप है, सही मायने क्या है। तो लेटर एंड स्पिरिट, ये article, this very article focuses on the newly introduced domis, uh, newly introduced uh, uh, domicile policy in the Jammu and Kashmir state. Jammu and Kashmir state में जो सरकार ने अभी हाल फिलहाल में एक जो उसके कंडीशन को, उसके स्टेटस को चेंज किया है और वो एक स्पेशल राज्य का दर्जा प्राप्त था जम्मू एंड कश्मीर को, और उसको उस आर्टिकल 370 के अंतर्गत उसको खारिज करते हुए, उसमें संशोधन करते हुए अब उसे यूनियन टेरिटरी और बाद में बाद में एक जनरल स्टेट जो होता है, जैसे इंडिया के और स्टेट्स हैं उस तरीके के स्टेट्स सरकार ने बना दिए हैं। तो जब स्पेशल से उसको जनरल स्टेट के रूप में बना दिया गया है तो उसमें डोमिसाइल जो पॉलिसीज़ हैं, वहाँ पे निवास करने वाले कौन से लोग निवास करेंगे, कैसे कैसे लोग वहाँ ज़मीन खरीद सकते हैं, या फिर वहाँ पे अगर डोमिसाइल पॉलिसी लागू होती है तो वहाँ का डेमोग्राफिक कंडीशन यानी जनसंख्या, स्पेशल किसी क्षेत्र की जनसंख्या में जो संतुलन होता है उसको डेमोग्राफिक कहते हैं। तो वहाँ के डेमोग्राफिक चेंजेस वहाँ पे क्या-क्या होंगे, इन्हीं सभी बातों पे पेपर ने फोकस किया है। New domicile rules that followed the termination of the special constitutional status of Jammu and Kashmir. जो नया अस्थायी निवास डोमिसाइल जो पॉलिसी है that followed the termination of the special constitutional status of Jammu and Kashmir, जो कि जम्मू एंड कश्मीर का जो स्पेशल कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस, विशिष्ट संवैधानिक जो उसकी <clears throat> स्टेटस थी, उसको टर्मिनेश उसको टर्मिनेट करने के बाद, उसकी समाप्ति के बाद नई डोमिसाइल रूल वहाँ पे लागू हुई। फॉलो का मतलब पहले कोई और आता है, उसके बाद में दूसरा उसको फॉलो करता है। तो न्यू डोमिसाइल रूल जो है ना, उसने फॉलो किया, यानी उसके बाद आया। किसके बाद? जब वहाँ पे स्पेशल कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस वहाँ का समाप्त कर दिया गया, उसके बाद न्यू डोमिसाइल पॉलिसी वहाँ लागू की गई। Which Was reorganised into two union territories और जम्मू एंड कश्मीर को दो केंद्र शासित प्रदेशों में ऑर्गेनाइज किया गया है। Have brought succour and hope for a segment of its population और इस व्यवस्था ने जो जम्मू एंड कश्मीर को दो यूटी के रूप में बनाया गया है, इस व्यवस्था ने क्या किया है कि have brought succour and hope ये लोगों के दिमाग में, दिलो दिमाग में मदद और उम्मीद की एक किरण जगाई है for a segment of its population वहाँ के कुछ खास पॉपुलेशन में, वहाँ के पॉपुलेशन का कुछ खास भाग है, कुछ खास लोग हैं, उनको इससे बहुत फ़ायदा हुआ है, बहुत राहत की सांस ली है। That had to contend with fragmented citizenship right for long वो लोग जिनको खंडित सिटीजनशिप राइट के साथ बहुत सालों तक जूझना पड़ा है, परेशान होना पड़ा है, रहना पड़ा है। अब फ्रैगमेंटेड सिटीजनशिप राइट का मतलब ये होता है कि फ्रैगमेंटेड का मतलब होता है टुकड़ों में होना। तो जम्मू एंड कश्मीर में वहाँ पे कुछ खास लोगों को छोड़ करके अगर बाकी अन्य लोग, बाहरी लोग अगर वहाँ पे जो थे भी तो उनको पूर्ण तरीके से नागरिकता का अधिकार नहीं था। वो जम्मू एंड कश्मीर स्टेट के कम्प्लीटली नागरिक नहीं माने जाते थे और कुछ कुछ अधिकार उनसे, उनको नहीं दिए गए थे। तो ये फ्रैगमेंटेड सिटीजनशिप राइट था जिसके अंतर्गत वो जी रहे हैं, जी रहे थे, लेकिन अब सरकार ने चूँकि चेंज कर दिया है, वहाँ की पूरी व्यवस्था को, स्टेटस को चेंज कर दिया है, तो अब उनके लिए खुशी की बात है। This group of two to three lakh people, ये जिस ग्रुप की बात पेपर कह रहा है इसमें लगभग दो से तीन लाख लोग हैं, is made up of refugees from Pakistan. इन लोगों में पाकिस्तान से आए हुए शरणार्थी शामिल हैं, sanitary workers resettle from other parts of India, और इन इस ग्रुप में साफ सफाई कर्मचारी भी शामिल हैं जो कि भारत के दूसरे प्रदेश से उस प्रदेश में आकर के बस गए, एंड गोरखास, और गोरखा भी शामिल हैं, who arrived as a soldiers before independence, जो कि नेपाल के किसी भूभाग से वहाँ पे आज़ादी के पहले वहाँ पहुँच गए थे, और गोरखास भी जम्मू एंड कश्मीर में कुछ ठीक ठाक संख्या में सेटल्ड हैं। तो ये जो ग्रुप्स हैं, इन ग्रुप्स की जो नागरिकता थी वहाँ पे फ्रैगमेंटेड थी, तो अब जो नई स्टेटस आई है जम्मू एंड कश्मीर का, इससे इन लोगों को बहुत ही खुशी मिली है। यहाँ पे ग्रामेटिकल पैटर्न है इज. अब ये वर्ब जो इज है इसका सब्जेक्ट कहाँ है?
तो आमतौर पे अगर आप देखते हैं तो this group of two to three lakh people, तो आपको लगेगा two to three lakh people, तो दो से तीन लाख लोग के लिए तो सबसे वर्ब is नहीं होगा, यहाँ वर्ब are होना चाहिए। लेकिन इसी को grammar में, सिंटेक्स में एरर ऑफ प्रॉक्सिमिटी कहते हैं। आप इंग्लिश टू के सिंटेक्स चैप्टर में जाके देख सकते हैं, यूट्यूब पे लोड है, जिसमें आपको इस रूल के बारे में बताया गया है। तो एरर ऑफ प्रॉक्सिमिटी में क्या होता है कि लगता है ऐसे कि जो वर्ब के नज़दीक वाला नाउन है वही उसका सब्जेक्ट है, लेकिन होता ऐसा नहीं है। This group, अब इस वर्ब का जो सब्जेक्ट है वो है this group, यह group of two to three lakh people, जो कि दो से तीन लाख लोगों से बना है। तो दो से तीन लाख लोगों से बना हुआ क्या है? ग्रुप है। और ग्रुप क्या है? सिंगुलर है। और इसके लिए इस सिंगुलर सब्जेक्ट के लिए यहाँ सिंगुलर वर्ब होगा। अगर यहाँ आर होता तो ये गलत होता, लेकिन पढ़ने वाले को जल्दी पता भी नहीं चलता, क्योंकि यहाँ आर के पहले two to three lakh people है तो लगता है कि प्लुरल ही है, लेकिन इसका सब्जेक्ट ये वर्ड नहीं है बल्कि this group है। चलिए तो आगे बढ़ते हैं हम लोग। The erstwhile state of Jammu and Kashmir gained special powers. जो पुराना जम्मू एंड कश्मीर का स्टेट था, राज्य था, उसको स्पेशल शक्तियां और स्पेशल स्टेटस का दर्जा दिया गया था। To define its permanent residence and restrict land, educational and employment rights only to them. जिसमें क्या हुआ था, डिफाइन इट्स परमानेंट रेजिडेंस, जिसमें जम्मू एंड कश्मीर के परमानेंट रेजिडेंट, अस्थायी निवासी का डेफिनेशन दिया गया था कि कैसे लोग, कौन-कौन तरह के लोग, किस-किस तरीके के लोग वहाँ के अस्थायी निवासी माने जाएंगे। And restrict land, educational and employment rights only to them, और उन्हीं परमानेंट रेजिडेंट्स के लिए लैंड, जमीन, शिक्षा और रोजगार के अधिकार उनके लिए सुरक्षित किए गए थे और उन्हीं तक ये सब संसाधन और सारी अपॉर्चुनिटीज, अवसर जो थे उन्हीं परमानेंट रेजिडेंट्स के लिए बने हुए थे वहाँ पे। ये हिंदुस्तान का इकलौता राज्य था जिसके साथ ऐसी व्यवस्था की गई थी। This cohort was not classified as permanent residents. और ये जो ग्रुप थे, कौन-कौन से ग्रुप, ये आपको सैनिटरी वर्कर्स जो हैं, गोरखाज हैं और रिफ्यूजी जो पाकिस्तानी, पाकिस्तान से आए हुए थे, इनको कोहॉर्ट कहा गया है, यानी ग्रुप, समूह, was not classified as permanent residents. इनको, अ, जम्मू एंड कश्मीर का परमानेंट रेजिडेंट का दर्जा नहीं दिया गया था। Leading to a denial of opportunities to them in education, जिससे एजुकेशन में उनको अवसर नहीं मिलता था। डिनायल ऑफ अपॉर्चुनिटीज, अवसर उनको एजुकेशन में नहीं मिलता था, एम्प्लॉयमेंट में नहीं मिलता था और राजनीति में उनको कोई भी अपॉर्चुनिटी नहीं मिलती थी। अर्थात वो वहाँ पे चुनाव नहीं लड़ सकते थे, वो वहाँ पे सरकारी नौकरी नहीं कर सकते थे, वहाँ के सरकारी स्कूल कॉलेजेस में उनका दाखिला बहुत मुश्किल से होता या नहीं होता। तो ऐसी ये सारी बातें थी। और situation not merely unjust but also untenable. और ये जो सिचुएशन थी, अब आप सोच सकते हैं कि हिंदुस्तान के किसी भी राज्य में कोई भी आदमी रहता है तो वहाँ पे उसको लगभग लगभग समान अधिकार दिए जाते हैं, लेकिन जम्मू कश्मीर में ऐसा नहीं था। तो ये वहाँ पे जो लोग वहाँ पे कई सालों से रह रहे हैं फिर भी वो परमानेंट सिटीजन अगर वहाँ के नहीं हुए हैं, परमानेंट उसके रेजिडेंट नहीं हुए हैं, तो उनको देखिए कि कैसा सिचुएशन, किस तरीके का अनुभव करना पड़ेगा। और ये जो अनुभव था मेयरली अनजस्ट, ये सिर्फ गलत ही नहीं था बट अनटेनेबल, जो कि इसको बर्दाश्त भी नहीं किया जा सकता था और इसको झेलना भी बहुत मुश्किल था। Subsequent to changes to Article 370 and 335A in August 2019. अब ये बता रहा आगे पेपर की जो आर्टिकल 370 एंड 35 ए में अगस्त 2019 में जो चेंज किया गया, सब्सिक्वेंट टू उसके तदुपरांत, उसके बाद में, सब्सिक्वेंट टू का मतलब होता है उसके बाद में, और सब्सिक्वेंट के बाद में प्रीपोजिशन टू यूज होता है, इसको भी याद रखिएगा। तो उसके बाद में इन मार्च 2020, मार्च 2020 में the concept of permanent resident of the state was discontinued in J and K. तो जो जम्मू एंड कश्मीर में जो पुराना कॉन्सेप्ट था कि परमानेंट रेजिडेंट वहाँ के वही लोग होंगे जो आ, किसी खास ग्रुप से आते हैं, वो कॉन्सेप्ट वहाँ का जैसे ही संविधान में संशोधन हुआ वो कॉन्सेप्ट वहाँ का खारिज हो गया, ख़त्म हो गया। As per the new domicile rules, और अब जो नई डोमिसाइल रूल्स वहाँ पे लागू हुई हैं उसके अंतर्गत those persons and their children, वो लोग और उनके बच्चे who have resided for 15 years in in J and K, जो जम्मू एंड कश्मीर में 15 साल से रह रहे हो और have studied for seven years, या सात सालों से उन्होंने सात सालों तक उन्होंने पढ़ाई की है, and appeared in the class tenth और ट्वेल्थ एग्जाम्स, और वो क्लास टेन या क्लास ट्वेल्थ के एग्जाम में उन्होंने वो अपीयर हुए हों, in an educational institution in the UT, वो यूटी यूनियन टेरिटरी के किसी भी एजुकेशनल इंस्टीट्यूट में सात साल तक उन्होंने पढ़ाई की हो और क्लास टेंथ या ट्वेल्थ के एग्जामिनेशन में वो अपीयर हुए हो, are eligible for grant of domicile, उनको वहाँ का अस्थायी निवासी माना जा सकता है, माना जाएगा, डोमिसाइल वो वहाँ के कहलाएँगे। अब नई व्यवस्था ये हुई है।
अब यहाँ देखिए थोड़ा सा, ये जो एग्जाम वर्ड है, एग्जाम वर्ड सिंगुलर है, क्लास टेंथ और ट्वेल्थ, तो ये जो दो नाउन है तो उनके एग्जाम की बात हो रही है तो एग्जाम्स होना चाहिए था, लेकिन ऐसा नहीं होगा क्योंकि और से जब जुड़ता है दो सिंगुलर नाउन तो वो सिंगुलर वर्ब ही होता है, लेता है और सिंगुलर नाउन ही लेता है। क्लास टेंथ या ट्वेल्थ के एग्जाम दोनों में से कोई एक की बात हो रही है, लेकिन अगर वहीं पे यहाँ एंड होता तो यहाँ एग्जाम की जगह एग्जाम्स हो जाता, यहाँ एग्जाम की जगह एग्जाम्स हो जाता। Besides mitigating the historical deprivation of one segment, besides मतलब इसके अलावे, आ, जो ऐतिहासिक रूप से किसी एक सेगमेंट, किसी एक भाग, किसी एक ग्रुप के लोगों को वहाँ पे वंचित रखा गया था वहाँ की सुविधाओं से, वहाँ के अवसरों से, इस वंचित रहने की स्थिति को समाप्त करने के अलावे, मिटिगेटिंग मतलब समाप्त करना, ख़त्म करने के अलावे, the changes will enable many others currently living in J and K to get domicile and associated rights. ये जो संविधान में संशोधन किया गया है इससे मेनी अदर्स, बहुत सारे लोग जो currently living in J and K में अभी जो रह रहे हैं उनको डोमिसाइल और उससे संबंधित अधिकार को प्राप्त करने में बहुत सहूलियत मिलेगी, बहुत फ़ायदा मिलेगा। Not everyone is rejoicing. अब पेपर का टोन बदल रहा है और यहाँ तक तो आ, वो डोमिसाइल पॉलिसी के बारे में जब एक फैक्ट दिया गया, अब उसके अगेंस्ट में यहाँ पे लॉजिक आ रहा है कि हर आदमी खुशी या जश्न नहीं मना रहा है। दो, यद्यपि there are concerns that the changes in domicile rules will lead to a huge influx into the region. ऐसे भी कंसर्न्स, चिंताएं हैं कि जो डोमिसाइल रूल्स में जो चेंजेस किए गए हैं इसकी वजह से राज्य में, उस क्षेत्र में ह्यूज इन्फ्लक्स होगा, यानी भारत के अन्य राज्यों से लोगों का बहुत अधिक संख्या में वहाँ आना होगा और बहुत लोग वहाँ आके बसने लगेंगे। A more uncharitable interpretation is that, और एक जो सबसे आ, जो बेकार या यूजलेस जो इंटरप्रिटेशन है, तर्क है इस चेंज का, वो ये है, is that a deliberate scheme to change the demographic character of the region is unfolding, कि सरकार ये चाह रही है, डेलिबरेट अटेम्प्ट कर रही है, जानबूझ करके ऐसी स्कीम ला रही है कि वहाँ के डेमोग्राफिक कैरेक्टर को चेंज कर दिया जाए। जम्मू एंड कश्मीर में ज़्यादातर जो है वो वहाँ के अस्थायी निवासी हैं जो कि सैकड़ों साल से वहाँ पे रह रहे हैं। बाहरी लोग वहाँ के डोमिसाइल अभी से कुछ दिन पहले तक नहीं ले सकते थे और वहाँ पे किसी खास ग्रुप की संख्या ज़्यादा है, तो अगर बाहर के लोग आते हैं तो फिर उनका डेमोग्राफिक परसेंटेज और चेंज होना शुरू हो जाएगा। तो सरकार पे ये आरोप लग रहा है कि सरकार ने ये नियम ला करके वहाँ के डेमोग्राफिक चेंजेस को बदलने की कोशिश करने जा रही है।
अनफोल्ड का मतलब होता है खुलना। The National Conference and the People's Democratic Party both valley based parties National Conference and People's Democratic Party जो घाटी आधारित पार्टी है, यानी घाटी स्थित पार्टीज़ हैं कश्मीर की घाटी में है इनका ज़्यादातर इनका बोलबाला। हैव रीइटरेटेड इन्होंने दोहराया है their opposition to the changes उन्होंने इस चेंज का अपना विरोध दोहराया है चेंज का उन्होंने चेंज पर उन्होंने आपत्ति की है in the Jammu region also और जम्मू क्षेत्र में भी, जो कि समतल क्षेत्र है और जम्मू से आगे बढ़ के हम लोग कश्मीर की तरफ़ जाते हैं और जम्मू जो है वो समतल है और वहाँ से कुछ दूर आगे जाने पे पहाड़ी शुरू हो जाती है। There are concerns ये चिंताएँ हैं that there could be dispossession of land कि जब बाहरी लोग आएँगे तो वहाँ पे ज़मीन खरीद बेच होगी और वहाँ पे जो ज़मीन के मालिक हैं, जो वहाँ के लोकल लोग हैं, वो डिस्पोसेस हो जाएँगे, यानी उनका मालिकाना हक छिन जाएगा। And a shrinking of economic opportunities for local people और वहाँ के जो स्थानीय निवासी हैं, उनमें जो इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटीज़ है, आर्थिक जो अवसर मिल रहे हैं काम काज करने के, ये सब बढ़ जाएगा, कम हो जाएगा, घट जाएगा। इसलिए लोकल लोगों से उन्हें खतरा, नहीं, लोकल लोगों को बाहरी लोगों के आने से खतरा महसूस हो रहा है। तो ये बात जो है, ये सिर्फ़ जम्मू नहीं, कश्मीर में जो घाटी में जो लोग रहते हैं वही नहीं फील कर रहे हैं, बल्कि जम्मू में जो समतल इलाके में लोग रहते हैं और ज़्यादातर वो लोग बीजेपी के समर्थन समर्थन में हैं, होते हैं, ऐसे लोग भी इसी समस्या या इसी डर का सामना कर रहे हैं। Movement of people across political and natural borders has been a constant features feature of progress. जो मूवमेंट होता है <clears throat> लोगों का पॉलिटिकल एंड नेचुरल बॉर्डर्स, एक देश से दूसरे देश में या पॉलिटिकल एक विचारधारा से दूसरे विचारधारा में जो उनकी मूवमेंट होती है, has been a constant feature of progress. ये विकास का एक हमेशा एक क्वालिटी रहा है कि ये विकास को दर्शाता है और आगे बढ़ने की स्थिति को दर्शाता है। And arguments over who are the original inhabitants of a place serve little purpose. और ये आर्गुमेंट कि who are the original inhabitants of the place, कि किसी खास जगह का जो ओरिजिनल निवासी है, इनहेबिटेंट्स मतलब निवासी है, वो कौन है, serve little purpose other than to accentuate political polarization. ये बात से कोई फ़ायदा नहीं होता है, सर्व लिटिल पर्पस, इससे कोई फ़ायदा नहीं होता है सिवाय इसके, अदर देन सिवाय इसके कि ये पॉलिटिकल पोलराइजेशन करता है, राजनीतिक रूप से किसी विशेष धर्म या जाति के लोगों को एक साथ लाता है और राजनीतिक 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 माहौल वहाँ पे क्रिएट करता है। तो ये राजनीतिक माहौल क्रिएट करने के अलावा इन आ, कौन आदमी वहाँ का ओरिजिनल निवासी है और उसी को रहना चाहिए, ऐसी ऐसी जो बातें हैं, ये इसका कोई फ़ायदा नहीं है।
अब यहाँ पे आइए ग्रामेटिकल पैटर्न पे यहाँ पे हम देखते हैं कि there are concerns. अब जो सेंटेंस there से शुरू होता है वो उसके देयर के बाद वर्ब आता है, लेकिन वो जो वर्ब होता है वो अपने बाद आने वाले नाउन से गाइड होता है। तो कंसर्न्स प्लुरल है तो यहाँ पे आर आया है। अगर यहाँ पे कंसर्न होता तो there is concern होता, ठीक है। तो ये देयर वाले सेंटेंस में वर्ब जो होता है अपने बाद वाले नाउन से गाइड होता है। और यहाँ पे है हैज़, यहाँ भी सिंगुलर वर्ब आया है। Movement of the people across political and natural borders. तो इस सेंटेंस का जो सब्जेक्ट है वो बॉर्डर्स नहीं है, फिर से एरर ऑफ प्रॉक्सिमिटी का रूल यहाँ लागू होगा। और यहाँ पे जो सेंटेंस का सब्जेक्ट है मूवमेंट है, ऑफ से पहले आने वाला वर्ड है मूवमेंट, ये लोगों की आवाजाही, तो ये मूवमेंट इसका सब्जेक्ट है। अगला जो वर्ड है लिटिल है। लिटिल का मतलब होता है लगभग नहीं। सर्व लिटिल पर्पस का मतलब ये मत समझिएगा कि कुछ इसका उद्देश्य होगा, बल्कि इसका मीनिंग ये होगा कि इसका कोई उद्देश्य नहीं होगा। लिटिल नेगेटिव मीनिंग देता है, फ्यू नेगेटिव मीनिंग देता है, और little uncountable noun singular uncountable के लिए आता है, जिसका मतलब होता है ऐसी मात्रा जो लगभग नहीं के बराबर हो। और फ्यू प्लूरल काउंटेबल नाउन के लिए आता है, उसका भी मतलब यही होता है कि ऐसी संख्या जो लगभग न के बराबर हो। आगे है economic growth and vitality of a society often positively correlate with its openness towards the outside world. किसी भी सोसाइटी, समाज का जो इकोनॉमिक ग्रोथ होता है, आर्थिक विकास और उसके जो जीवंत रहने की, उसके खुश रहने की जो क्वालिटी है किसी भी समाज की, वो positively correlate with its openness towards the outside world. ये उस बात पे निहित होती है कि ये वो समाज बाहरी दुनिया के दुनिया के क्षेत्रों से या लोगों से कितना घुला मिला है, कितना जुड़ा हुआ है, यानी आप बाहरी दुनिया से कितने खुले हुए हैं, इस बात पे आपकी समृद्धि, आपका विकास निर्भर करता है। Communities that are not equipped to negotiate with unfamiliar market and cultural forces, वैसे कम्युनिटीज, वैसे समुदाय जो कि unfamiliar market and cultural forces, सांस्कृतिक ताकतें या फिर ऐसी स्थिति जो आपके लिए फेमिलियर नहीं हो, जो आपके लिए जिसको आप नहीं जानते हैं, नीड सम इंसुलेशन। तो वैसे कम्युनिटीज़ को कुछ प्रोटेक्शन देने की ज़रूरत होती है, कुछ उनको ढक करके अलग रख के चलने की आ, सरकार कोशिश करती है। इंसुलेशन का मतलब होता है कि आपने इंसुलेटेड वायर सुना होगा, जो तांबे के तार होते हैं और ऊपर प्लास्टिक लगी होती है, उसको इंसुलेटेड वायर कहते हैं। कहने का मतलब कि वो जो तार हैं उस पर पानी वानी ना लगे, उस पर बाकी चीज़ों का प्रोटेक्ट प्रेशर ना पड़े, इसलिए उसको प्लास्टिक से ढक दिया जाता है। तो जब भी आप किसी चीज़ को प्रोटेक्ट करते हैं तो इंसुलेट करते हैं उसको।
तो यहाँ पे पेपर ये कहना है कि वैसे लोग <clears throat> जो कि बाहरी या अनफेमिलियर मार्केट कंडीशन से अपने आप को निगोशिएट नहीं कर पाते, उनमें उनमें नहीं ढल पाते हैं तो वैसे सभ्यता संस्कृति वाले लोग को, समुदाय को थोड़ा सा अलग थलग रखने की ज़रूरत होती है। आपको याद होगा कि अंडमान निको, निकोबार द्वीप समूह में और बहुत सारे में अभी भी ऐसे आदिवासी लोग या फिर ऐसी प्रजातियाँ रहती हैं जो कि जिनको सरकार ने बाकी के देश के लोगों से या मीडिया से इन सबसे उनको अलग रखा हुआ है और उनको एक अलग तरीके की विशिष्ट प्रजाति के रूप में जीने का की इजाज़त मिली है और उनको इंसुलेट करके रखा है सरकार ने। It is arguably arguable that with relative high rates of literacy, ये तर्क करने की बात है कि हाई अपेक्षित रूप से जो वहाँ पे लिटरेसी है वो साक्षरता बहुत हाई है, एजुकेशन भी है एंड मटेरियल स्टैंडर्ड्स और वहाँ पे जीवन जीने का जो इंडेक्स है, जो स्तर है वो भी अच्छा है। J and K is not susceptible to any demographic और economic take over by immigrants. तो जम्मू एंड कश्मीर को इस बात के लिए नहीं डरना चाहिए कि वो इमिग्रेंट्स जो प्रवासी लोग वहाँ पे आके बसेंगे उनसे वहाँ का डेमोग्राफिक चेंज हो जाएगा, वहाँ के जनसंख्या की स्थिति बिगड़ जाएगी, ऐसी ऐसी सोच नहीं रखनी चाहिए। Movement into the region will be largely driven by economic reasons. किसी भी क्षेत्र में जो मूवमेंट होता है वो खास रूप से इकोनॉमिक रीजंस यानी आर्थिक कारणों से ही लोग एक एक क्षेत्र से दूसरे क्षेत्र में जाते हैं। A state driven re-engineering of the demography of any place is not desirable or democratic. State driven, कोई सरकार अगर चाहे कि हम किसी क्षेत्र के डेमोग्राफिक परसेंटेज को हम री इंजीनियर कर दें, यानी कि पूरी तरीके से उसको बदल दे, उसमें चेंजिंग ला दे, is not desirable, ये अपेक्षित भी नहीं है, आ, अपेक्षित भी नहीं है और डेमोक्रेटिक भी नहीं है और ये प्रजातांत्रिक भी नहीं है। यानी सरकार ऐसा करना भी नहीं चाहती और सरकार करेगी तो ये गलत होगा। But the future but the fear of such a scenario is no good reason to retreat into a cocoon of nativism. लेकिन सरकार ये करती है तो भी गलत है और वहाँ के लोग के बारे में ये पेपर कह रहा है कि अगर वहाँ के लोग ये डर रहे हैं कि भाई वहाँ का डेमोग्राफिक परसेंटेज चेंज हो जाएगा और इस डर के मारे वो अगर आ, अपनी मांद में जा कर के, क्षेत्रवाद की मांद में जाकर के अगर घुस जा रहे हैं, बैठ जा रहे हैं, तो ये क्षेत्रवाद की मांद में या गुफा में जाकर के बैठना भी सही नहीं है। कहने का मतलब कि हमारा जो क्षेत्र है, हम इस क्षेत्र में किसी को नहीं आने देंगे, ना किसी को यहाँ बसने देंगे, तो ये सब क्षेत्रवादी होती है। इसको नेटिविज्म कहते हैं कि आप जिस जगह के लोग हैं उस जगह के बारे में ज़्यादा सोचते हैं, उसके बारे में ही ज़्यादा सोचते हैं और उसको आप सबसे बढ़िया मानते हैं और वहाँ पे बाहरी लोगों को बसने की आप इजाज़त नहीं देते हैं या बाहरी लोगों को इन्फीरियर मानते हैं, इस फीलिंग को नेटिविज्म कहा जाता है। तो जो नेटिविज्म की मांद और कोकून का मतलब होता है कि रेशम के जो कीड़े होते हैं, वो जब नवजात होते हैं तो उनके ऊपर एक धागे का जाल बना होता है ताकि बाहरी आक्रमण से बचाया जा सके। तो कहने का मतलब यहाँ पे मांद या गुफा के सेंस में आता है कि आप क्षेत्रवाद की मांद में जाकर के, उसकी गोद में जाकर के अगर सो रहे हैं और बाहरी लोगों को एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं तो ये भी सिचुएशन, ये भी बात गलत है, इसलिए वहाँ के लोगों को इस बात से डरने की ज़रूरत नहीं है। <clears throat> अब आइए थोड़ा सा grammar ज्ञान में हम लोग ये देख लेते हैं कि there are many candidates who are waiting outside. ये सेंटेंस सही है। ये सही इसलिए है क्योंकि देयर के साथ जब सेंटेंस शुरू होता है तो वर्ब के बाद जो नाउन आता है वो नाउन अगर सिंगुलर होता है तो वर्ब सिंगुलर होगा और नाउन अगर प्लुरल होगा तो वर्ब प्लुरल होगा। तो चूंकि यहाँ पे कैंडिडेट्स प्लुरल है इसलिए आर सही है। अगर ये सेंटेंस हम लिखते हैं कि देयर इज मेनी कैंडिडेट्स तो ये सेंटेंस गलत हो जाएगा, यहाँ रॉन्ग के साइन है क्योंकि कैंडिडेट्स प्लुरल है तो यहाँ वर्ब प्लुरल होना चाहिए। लेकिन ये वाला रूल आपको इट के साथ लागू नहीं होता है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रूल आपको मैं बता रहा हूँ और एग्जाम्स में भी आते हैं। इट इज़ द टीचर्स, अब यहाँ टीचर्स जो है इट के बाद टीचर्स नाउन प्लुरल है तो प्लुरल नाउन के लिए यहाँ पे इट आर होना चाहिए था, लेकिन इट वाले सेंटेंस में लागू नहीं होता है। इट के बाद जो वर्ब आएगा वो हमेशा सिंगुलर आएगा, चाहे उसके बाद बाद वाला नाउन सिंगुलर हो या प्लुरल हो, उससे फर्क नहीं पड़ता है। तो इट इज़ द टीचर्स सही है, लेकिन इट आर द टीचर्स अगर आप प्लुरल नाउन के अकॉर्डिंगली यहाँ प्लुरल वर्ब लगा रहे हैं तो ये गलत होगा। कहने का मतलब कि इट अपने बाद हमेशा इज का यूज़ करता है, चाहे उसके बाद आने वाला नाउन प्लुरल हो या सिंगुलर हो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। थैंक्स फॉर ज्वाइनिंग मी, और आप इसको ठीक से पढ़िए, समझिए और फिर अपना कमेंट्स हमें भेजिएगा। और आगे फिर कल हम एक नए लेसन के साथ, एक नए एडिटोरियल के साथ फिर आपसे मिलते हैं। Thank you, thanks a lot.